चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा if x minus का y बराबर में थ्री दे रखा है then what is the value of x cube minus में वाई क्यूब माइनस का नाइन एक्स वाई। इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो हम इसमें अपनी तरफ से कोई एक्स और वाई की वैल्यू रखे, ये वाली साइड ये वाली साइड के बराबर प्रूफ करके उस वैल्यू से हम निकाल सकते हैं। दूसरा हम फॉर्मूले से, तो दोनों तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर x की वैल्यू फोर रख लूँ और y की वैल्यू वन रख लूँ और इन दोनों का डिफरेंस करूँ तो थ्री के बराबर आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पर x की वैल्यू फोर रखता हूँ, y की वैल्यू वन, तो फोर इंटू में आपका वन, तो ये मेरे पास में फोर का क्यूब कितना सिक्सटी फोर, ये माइनस वन हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा नौ जो छत्तीस तीन थर्टी सिक्स। तो यानी सिक्सटी फोर में से आप थर्टी सेवन माइनस करेंगे तो आपके पास जो बचेगा वो ट्वेंटी सेवन बचेगा, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। और अगर आप इस तरीके से नहीं करना चाहते तो आप एक काम कीजिए, आप इसका और इसका होल क्यूब कर दीजिए। जैसे ही आप इसका होल क्यूब करेंगे तो आपके पास जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा आपका x का क्यूब माइनस वाई का क्यूब माइनस में थ्री एक्स वाई और ब्रैकेट के अंदर x माइनस का y बराबर में कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। अब इस x माइनस वाई की वैल्यू तो मेरे पास थ्री है तो मैं यहाँ पर रख दूंगा इसकी जगह थ्री, तो ये x का क्यूब माइनस में y का क्यूब माइनस का तीन तीन नौ एक्स वाई बराबर में ही हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन के बराबर। क्या ये वाली वैल्यू इस वाली वैल्यू के बराबर है? है बिल्कुल। तो यानी कि ऑप्शन जो डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।